तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कल यानी कि बुधवार को 24 अगस्त को निफ़्टी बैंकनिफ़्टी किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, टारगेट इंटरेस्ट स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना ताकि आपको कुछ नया सीखने को मिले। मैं खाली एनालिसिस नहीं करता हूं, मैं आपको लॉजिक के साथ पॉइंट्स के साथ बताता हूं कि आप कैसे खुद के दम पर एनालिसिस कर सकते हो। आप उन पॉइंट्स को नोट कीजिए, थोड़े से दिन प्रैक्टिस कीजिए, फिर आप खुद के दम पर निफ़्टी बैंकनिफ़्टी की नेक्स्ट डे की प्रिडिक्शन कर सकते हो। ये मेरी दोस्तों कोशिश रहती है हमेशा से ही, यानी कि मैं खाली दोस्तों आपको लाइन लगा के ये नहीं बताता हूँ इसके ऊपर चली गई तो ये हो जाएगा, इसके ऊपर नीचे चली गई तो ये हो जाएगा। मैं आपको लॉजिक के साथ बताता हूँ कि ये प्राइस एक्शन ऊपर की साइड बनेगा तो क्यों बनेगा, ऊपर जाएगी तो क्यों जाएगी, कितना ऊपर जा सकती है, कहाँ से गिर सकती है, टोटली आपको लॉजिक के साथ समझाता हूँ। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखा करो, पॉइंट्स को नोट किया करो। आपको ये तब तक अजीब लग रहा है जब तक आपको इसका पता नहीं है। जब आपको इसकी नॉलेज हो जाएगी, थोड़ा सा भी आपको अंदाजा आ जाएगा, फिर आपके लिए नॉर्मल बातें होंगी और आप खुद के दम पर ही बैंक निफ़्टी निफ़्टी की नेक्स्ट डे की प्रिडिक्शन कर सकते हो। आपको किसी की टिप्स लेने की, किसी का पेड ग्रुप ज्वाइन करने की या फिर किसी की वीडियो देखने का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ़्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट टाइम दोस्तों हमने क्या डिस्कस किया था, मैंने साफ साफ बोला था कि यहाँ पे मार्केट ने टाइम स्पेंड किया, जब भी इसके ऊपर प्राइस एक्शन बनेगा मार्केट में एक अच्छा मोमेंटम आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि 50 की मूविंग एवरेज है, जब इसके ऊपर अगर मार्केट निकलते तो एक बहुत बड़ा मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। मार्केट ऊपर गई, 15 डेज की मूविंग एवरेज तुरंत टच करके क्लोजिंग नहीं दे पाई ऊपर, लेकिन नीचे आ गई। अब दूसरी बार जैसे ही प्राइस एक्शन बना, कितना बढ़िया दोस्तों आपको मोमेंटम देखने को मिला। लेकिन बहुत सारे लोग क्या थे, देखिए डाउ जोन्स क्या है, छह सौ तैंतालीस पॉइंट नेगेटिव, नैस्डैक क्या साढ़े तीन सौ पॉइंट नेगेटिव। तो सभी लोग बोल रहे थे अरे भाई अपनी मार्केट ये हो जाएगा, क्रैश हो जाएगा, वो हो जाएगा। और मैंने दोस्तों आपको क्या बोला, सभी आज सुबह सुबह पुट साइड थे, गिरेगी गिरेगी ये होगा। और मैंने देखिए आपको सुबह सुबह क्या बोला दोस्तों, मार्केट खुलने से पहले, इसके पीछे का मैं लॉजिक भी बता रहा हूं आपको, मार्केट खुलने से पहले क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए दोस्तों वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा। आठ बज के चौवन मिनट पे मैंने आपको बोला मार्केट आज गैप डाउन ओपन हो सकती है। दोस्तों डेटा भले ही अब तक का नेगेटिव है, लेकिन मैं खुद इस गिरावट में अभी नेगेटिव नहीं हूं। आज मार्केट ओपन होकर डाउन साइड जा सकती है, लेकिन रिकवरी कर सकती है, क्योंकि अभी तक हेल्थी गिरा, ये जो गिरावट हुई है क्योंकि मार्केट दोस्तों काफ़ी स्ट्रेच हो गई थी, प्रॉफिट बुकिंग आना नॉर्मल बात है, और मार्केट में एक हेल्थी गिरावट है, अड़तीस हज़ार से ऊपर हेल्थी गिरावट रहती है, ठीक है। ये मैंने आपको कल भी बताया था। नीचे जाने के बाद एक भी बुलिश कैंडल बनती है, मार्केट रिकवरी दिखा सकती है। इसलिए मैंने यूट्यूब की कल जो वीडियो बनाई थी उसके एनालिसिस के अनुसार चले, मैंने आपको टेलीग्राम पे बोला था और मैंने आपको फिर एक स्टडी दी पेपर ट्रेड करने के लिए, अड़तीस छह सौ का कॉल ऑप्शन भाई साहब चार सौ दस का हाई है, जाके देख लीजिए आप टेलीग्राम पे। तो और भी चीज़ें हैं वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, पहले हम एनालिसिस कर लेते हैं और एक लॉजिक आपको समझाना चाहता हूं दोस्तों, इसको नोट कर लीजिए पेन कॉपी में। देखिए दूसरे देश की मार्केट अपने देश की मार्केट को केवल गैप डाउन और गैप अप ओपन करवा सकती है, वो भी मतलब 80% चांस है गैप दूसरे देश की मार्केट को देख के अपने देश की मार्केट केवल गैप अप और गैप डाउन ओपन हो सकती है। और अगर कभी भी फ्यूचर में ऐसा होता है तो दोस्तों आपको वेट करना है, कितनी देर का, आधे या एक घंटे का वेट कीजिए। मान लीजिए दूसरे देश की मार्केट 600 पॉइंट डाउन साइड है तो आपको क्या करना है, अपनी मार्केट भी गैप डाउन ओपन होगी, सीधी सी बात है, क्योंकि एसजीएक्स निफ़्टी के में प्रेशर पड़ेगा। तो जैसे आज हुई है तो आपको करना क्या है, आधे घंटे का 15-20 मिनट का वेट कीजिए कि रिएक्ट कैसे कर रही है मार्केट, क्योंकि market gap down gap up केवल दूसरे देश की मार्केट को देख के हो सकती है, लेकिन जो मार्केट का सारे दिन का रिएक्शन होगा वो दूसरे देश की मार्केट की तरह नहीं होगा। ये बात मैं आपको बहुत बार समझा चुका हूं दोस्तों। अपने देश का एक अलग लेवल है आज के टाइम पे, दूसरे देश के मुकाबले अपनी मार्केट बहुत ज़्यादा कम गिरी है और जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर एफ I D S हैं अपने देश की तरफ दोबारा से इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं। और अंत तक देख लेना दोस्तों, इस साल के अंत तक मार्केट को कहाँ से कहाँ चली जाएगी, इस चीज़ को आप नोट कर लेना आज। तो ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों, बहुत सारे लोग दूसरे देश की मार्केट के भरोसे रहते हैं और पुट साइड चले गए आज। भाई आज हालत देखो उनकी फिर क्या हुई होगी। ऐसा मत किया करो, अपने देश की मार्केट के अनुसार चलो, जिस साइड प्राइस एक्शन बनता है, जिस साइड आपको अच्छे से चार्ट समझ में आता है, ऐसे आप काम करो। अगर मार्केट फ्यूचर में कभी भी दूसरे देश की मार्केट को देख के अगर गैप डाउन गैप अप होती है तो वेट कर जाइए, आधे घंटे का सेटल होने दीजिए, फिर अपने देश की मार्केट के अनुसार चलिए, ठीक है। चलिए कल क्या हो सकता है, क्लोजिंग दी है अड़तीस आठ सौ बावन की। अच्छा खासा दोस्तों मार्केट ने एक मोमेंटम दिया ऊपर की साइड, जो हम पहले ही मार्केट खुलने से पहले प्रिडिक्ट कर चुके थे। अब मान लीजिए बैंक निफ़्टी फ्लैट ओपन होती है इस किसी रेंज में, फ्लैट ओपन होती है दोस्तों, एक बढ़िया मोमेंटम आपको कब देखने को मिलेगा? बढ़िया मोमेंटम तो इस लेवल के ऊपर यानी कि उनतालीस हजार सौ से जब मार्केट ऊपर निकलेगी, प्राइस सेक्शन बनाएगी, तो बड़ा उनतालीस हजार पाँच सौ तक का लेवल आपको देखने को मिल सकता है, बड़े वाला मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो इसको आपको हैंडल कैसे करना है, अगर आप हल्के फुल्के रिस्की ट्रेडर हो तो मान लीजिए फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होने के बाद इस आज के हाई को ऊपर की साइड क्रॉस किया, प्राइस सेक्शन बनाया, आज की तरह मत करना हल्का सा ऊपर गया आप कॉल साइड बैठ गए, नहीं, ऐसे नहीं करना है। जब वापिस से आगे दोबारा से प्राइस सेक्शन बनता है तब आपको कॉल साइड जाना है, या तो प्राइस एक्शन बने या फिर टाइम स्पेंड करे और फिर ब्रेकआउट दे। फिर मैं अगर टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट देती है फिर आपको प्राइस एक्शन बनने का इंतजार नहीं करना है, ठीक है। इस चीज को आप नोट कर लीजिए। अगर निकलती है मार्केट तो 50-60 पॉइंट का एसएल डालिए, वन is to to आपका टारगेट हो जाएगा, आप कॉल साइड बैठ सकते हो। पहला टारगेट दोस्तों आपका ये रहने वाला है। यहाँ पे मार्केट ने बहुत देर तक टाइम स्पेंड किया था तो ये एक रेसिस्टेंस का काम करेगा। इस जोन, ये एक रिस्की जोन है, आप नोट कर लीजिए कौन सा जोन है, अड़तीस हजार आठ सौ पचास से लेके उनतालीस हजार सौ तक का जो जोन है वो एक रिस्की जोन है।
जो सेफ ट्रेडर है वो इसके ऊपर निकलने के बाद मार्केट एक फास्ट मोमेंटम दे सकती है आपको उनतालीस पाँच सौ तक, ठीक है, उनतालीस हज़ार पाँच सौ तक एक फास्ट मोमेंटम मिल सकता है। तो जो रिस्की ट्रेडर है वो दिन का हाई क्रॉस होते ही आप हल्की क्वांटिटी के साथ ट्रेड कर सकते हो। अगर इस जोन के ऊपर निकलती है तो क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, फास्ट मोमेंटम आपको कॉल साइड देखने को मिल सकता है। I hope दोस्तों आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों जितने भी कॉल राइटर हैं सभी का स्टॉप लॉस यहाँ पे होने वाला है। इस एरिया में सबका स्टॉप लॉस होने वाला है, क्योंकि एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है उनतालीस हज़ार का, और उसके पचास सौ पॉइंट ऊपर जो राइटर्स हैं वो अपना स्टॉप लॉस रखते हैं। जैसे ही उनका स्टॉप लॉस हिट होगा, जबरदस्त मार्केट में मोमेंटम ऊपर की साइड देखना, क्योंकि पोजीशन स्क्वायर ऑफ होंगी, जो सेलर होता है अचानक से बायर बन जाता है। इस वजह से मार्केट के अंदर जब स्टॉप लॉस हिट होते हैं कॉल राइटर्स के या फिर पुट राइटर्स के, एक वन साइड मूव देखने को आपको मिलता है। तो हमेशा दोस्तों याद रखिए एक चीज़ को, कभी भी ट्रेड लेने से पहले ये देखिए कि जो बड़े-बड़े एफ I D Is हैं उनके स्टॉप लॉस किस पॉइंट पे हो सकते हैं। जैसे ही मार्केट इस जोन में पहुंचेगी सबके पैर डगमगाने लग जाएंगे, पोजीशन काटना शुरू कर देंगे और एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है मार्केट में, ठीक है। लेकिन ये कब आएगा? जब मार्केट फ्लैट ओपन होकर एक पॉजिटिव कैंडल बना के निकलती है। पुट साइड दोस्तों आपको कब जाना है? पुट साइड दोस्तों आपको इस एरिया के नीचे यानी कि 50 की मूविंग एवरेज के नीचे, और जो ये मार्केट ने यहाँ पर एक आधा घंटा एक घंटा जो ये टाइम स्पेंड किया है, इसके अगर फ्लैट ओपन हुई टाइम स्पेंड करके इसको ब्रेकडाउन देती है, 50-60 पॉइंट का एसएल डालिए, वन इस टू टू आपका टारगेट हो जाएगा, आप पुट साइड जा सकते हो। मार्केट यहाँ तक आ सकती है, 38,200 का लेवल आपको इंट्राडे में फिर से देखने को मिल सकता है अगर इस रेंज से नीचे मार्केट आना शुरू करती है तो, ठीक है। अगर डायरेक्ट इसके नीचे आती तो हल्का सा प्राइस एक्शन बनने दीजिए, अगर टाइम स्पेंड करके नीचे आती तो आपको प्राइस एक्शन बनने का वेट नहीं करना है। अब बात आती है दोस्तों मेरी थोड़ी सी पर्सनल थिंकिंग क्या है वो बता देता हूँ। कल थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है मार्केट में अगर मार्केट पॉजिटिव ज़्यादा हो जाती है तो, क्योंकि दोस्तों जिसने यहाँ पे पोजीशन होल्ड करके रखी है वो अगर गैप अप ओपन होगी, इस किसी रेंज में गैप अप ओपन होती है तो वो अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट में पैनिक सिनेरियो बना हुआ है, इस वजह से उनको डर रहेगा और वो जल्दी पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं। और जो ये है इनका स्टॉप लॉस हिट होगा वो भी एकदम से पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं, उनके स्टॉप लॉस हिट हो जाएंगे। और दू-, दूसरा स्टॉप लॉस दोस्तों लोगों का होने वाला है इस एरिया में होने वाला है। तो अगर इस जे-, इस जोन में दोस्तों मार्केट खुलती है, गैप अप ओपन होती है, हैवी नेगेटिव कैंडल बनती है, दिन का लो क्रॉस करता है मार्केट, बैंक निफ्टी 50-60 पॉइंट का एसएल डालिए, वन इस टू आपका टारगेट हो जाएगा, आप पुट साइड बैठ सकते हो। लेकिन एक बात याद रखें, इस जोन में अगर मार्केट इस जोन में अगर ओपन होती है, गैप अप ओपन होती है और एक बुलिश कैंडल बनती है, एक बुलिश कैंडल बनी 15 से 30 मिनट के बाद मार्केट अगर इसको तोड़ती है दिन के हाई को गैप अप ओपन होके, और जैसे ही इस रेंज से ऊपर निकलती है तो आप 50-60 पॉइंट का एसएल डाल के कॉल साइड बैठ सकते हो, उनतालीस पाँच सौ के आपके टारगेट होने वाले हैं। तो सबसे बढ़िया ट्रेड आपको दोस्तों कब मिलेगा? जब मार्केट इस जोन के अंदर, इस जोन के अंदर ओपन होती है और फिर ऊपर की साइड निकलते हैं तो आपको एक बहुत बढ़िया ट्रेड देखने को मिल सकता है। अगर गैप डाउन ओपन हो गई दोस्तों, मान लीजिए इस किसी रेंज में गैप डाउन ओपन होती है तो ये एक सपोर्ट का काम करेगा, ये वाला एरिया है एक सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने टाइम स्पेंड किया है और यहाँ से जबरदस्त रिकवरी आई है। तो यहाँ पर गैप डाउन ओपन हुई और एक बुलिश कैंडल बनी, दिन का हाई क्रॉस किया, प्राइस सेक्शन बनाया, पचास साठ पॉइंट का एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट होगा, आप कॉल साइड बैठ सकते हो। पहला टारगेट आपका ये दिन का हाई रहने वाला है। लेकिन लेकिन अगर गैप डाउन ओपन होती है तो दोस्तों मार्केट में फिर से सेलिंग प्रेशर आ सकता है। कल कल मुझे ऐसा लग रहा है कि मार्केट में हल्की फुल्की प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है अगर मार्केट किसी भी टाइम अगर बुलिश होती है तो। इस चीज़ को आप नोट करना, ठीक है। मान लीजिए गैप डाउन ओपन होती है, एक नेगेटिव कैंडल बनती है, दिन का लो फिर से क्रॉस करती है, प्राइस सेक्शन बनाती है और इस रेंज को या फिर इस रेंज को, इस रेंज को अगर तोड़ती है तो कम क्वांटिटी में ट्रेड कीजिए। अगर ये रेंज टूटती है तो फिर आपको थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर लेनी है, पचास साठ पॉइंट का एसएल डालिए, वहीं स्टूडियो आपका टारगेट होगा, आप पुट साइड बैठ सकते हो। और पहला टारगेट आपका ये रहने वाला है सैंतीस हज़ार दो सौ पचास का या फिर सैंतीस हज़ार चार साढ़े तीन सौ पचास या चार सौ का आपका टारगेट रहने वाला पहला। अगर सैंतीस हज़ार नौ सौ पचास से नीचे बैंक निफ़्टी निकलती है तो बस स्विंग मार्क करने और कुछ नहीं है। तो ये लेवल थे दोस्तों बैंक निफ़्टी के कल के लिए परफेक्ट लेवल। मैंने आपको हर तरह की सिचुएशन समझा दी है कि ऐसे ओपन होगी तो कैसे आप हैंडल कर सकते हो। अब निफ़्टी देख लेते हैं। बहुत सारे लोग दोस्तों कल कोटक के बारे में बोल रहे थे कि सर मार्केट इतनी नेगेटिव है, हम तो मर गए, ग्लोबल मार्केट नेगेटिव हो गई, आपने कोटक की साइड हम कॉल साइड बैठा रखे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। पहली बात तो भाई केवल पेपर ट्रेड किया करो, मेरी स्टडी को रियल ट्रेड मत लिया करो, मैं सीखने के पर्पज से वहाँ पे देता हूँ। पेपर ट्रेड किया करो भाई, जब आपके पास कॉन्फिडेंस आ जाएगा फिर आप रियल ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। पेपर ट्रेड करो किसी के, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ, मैं कोई टिप्स एडवाइस नहीं देता हूँ, सौ परसेंट फ्री चैनल है भाई आपके लिए, सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपकी टिप्स के ऊपर से निर्भरता खत्म हो जाए, ठीक है। तो हाथ जोड़ के विनती है भाई, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लें। मैं कोई मेरी कॉल टिप्स को मत फॉलो करें भाई, उनको केवल एजुकेशन पर्पज के लिए आप लीजिए। मैंने ये, ये कोटक वाली स्टडी आपको दी थी, कल, कल दी थी मैंने, देखो ये स्विंग ट्रेड लिख रखा है इसके ऊपर, पंद्रह से पंद्रह पॉइंट साठ अठारह तक तो ये कल ही पहुंच गई थी, लेकिन कल आज इसने बहुत अच्छा टारगेट दिया है, आज इसने बहुत अच्छा, ये देखिए फर्स्ट टारगेट ही हो गया पंद्रह से बाईस का, और भी ऊपर तक गई थी भाई, छब्बीस तक गई थी। फिर हमने बैंक निफ़्टी की स्टडी दी थी आपको, ठीक है। मैंने पीसीआर डेटा में अपडेट करता रहता हूँ, अपना व्यूज देता रहता हूँ क्या होने वाला है। फिर देखिए कैसी लगी दोस्तों चढ़ाई, क्योंकि मैं अकेला आज ये बोल रहा था कि मार्केट आज बुलिश हो सकती है। क्यों दूसरे लोग पुट साइड क्यों थे? क्योंकि वो दूसरी देश की मार्केट को देख के चल रहे थे। तो दोस्तों आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, नहीं तो कमेंट में मैं पिन कर दूंगा इसका लिंक टेलीग्राम के ओरिजिनल चैनल का। नहीं अगर लिंक काम कर रहा है जियो का जिसका नंबर उसका बहुत कम लिंक काम करता है, तो आप एक काम कीजिए, टेलीग्राम पे सर्च कीजिए Market Yaatra Official. इस लोगों से, इस नाम से कम से कम 20 चैनल फ्रॉड मिलेंगे, किसी को ज्वाइन नहीं करना है भाई। पहचान कैसे करोगे ओरिजिनल चैनल की? जो अपनी ये पोस्ट है सिंपल लैंग्वेज में लिखी हुई मिलेंगी, कोई पेड ग्रुप, कोई कॉल टिप्स का कोई बम्पर ऑफर चला हुआ है, ये चला हुआ है, ऐसी बकवास का कोई मैसेज नहीं मिलेगा कि पेड ग्रुप, बिल्कुल सिंपल सा ग्रुप है, एक्टिव मेंबर मिलेंगे भाई। हर पोस्ट के ऊपर आपको ऐसे व्यूज मिलेंगे तीस तीस हजार, चालीस चालीस हजार ओल्ड पोस्ट देखोगे तब आप, ठीक है। जो फ्रॉड चैनल है उनके सब्सक्राइबर, बोट सब्सक्राइबर इससे ज़्यादा मिल सकते हैं सड़सठ हज़ार, साढ़े सड़सठ हज़ार से, लेकिन उनके पोस्ट पर व्यूज नहीं मिलेंगे। तो ओरिजिनल चैनल की पोस्ट पे व्यू मिलेंगे, आप ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम पर बहुत कुछ मैं आपको यहाँ पे सीखने के लिए पर्पज से डालता रहता हूँ, ठीक है। चलिए निफ़्टी देख लेते हैं भाई। निफ़्टी का क्या सीन है भाई? निफ़्टी में भी सेम मोमेंटम रहा, एकदम से जबरदस्त रिकवरी आई, फिर से प्राइस एक्शन बना और एक अच्छा मोमेंटम मार्केट ने दिया है। मान लीजिए निफ़्टी दोस्तों फ्लैट ओपन होती है सत्रह छः सौ पचास के आसपास, छः सौ बीस के आसपास ओपन होती है, फ्लैट ओपन हुई इस किसी रेंज में। अगर ये दिन का हाई टूटता है, प्राइस सेक्शन बनता है या फिर टाइम स्पेंड हो गया मार्केट इसके ऊपर ब्रेकआउट देती है, बीस तीस पॉइंट का पैसल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। पहला टारगेट आपका सत्रह सात सौ पचास का रहने वाला है, ठीक है। कॉल साइड आप बैठेंगे, आप सी बाय कर सकते हो। अगर मार्केट दोस्तों फ्लैट ओपन हो गया, आपको पुट साइड कब जाना है, देखिए यहाँ पे मार्केट ने बहुत ज़्यादा देर तक टाइम स्पेंड किया है, प्लस 50 दिन की मूविंग एवरेज भी है, तो फ्लैट ओपन हुई, इसके नीचे जैसे ही निफ़्टी निकलती है, कौन सा लेवल है मैं वो भी दिखा देता हूँ आप सबको, कौन सा लेवल है। एक मिनट रुकिए, कहाँ गया ये, हाँ ये रहा, ये लेवल है दोस्तों सत्रह पाँच सौ पचास का। जैसे ही सत्रह पाँच सौ पचास के नीचे दोस्तों निफ़्टी निकलती है, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, आप पुट साइड बैठ सकते हो, चालीस बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, सत्तर अस्सी पॉइंट का आपका टारगेट आपको मिल सकता है। यहाँ तक इस लेवल तक निफ़्टी आ सकती है सत्रह चार सौ पचास तक, यानी कि सौ पॉइंट का मोमेंटम आपको इंट्राडे में निफ़्टी में देखने को मिल सकता है पुट साइड। अब दोस्तों मान लीजिए हैवी गैप ओपन होगी, इस किसी रेंज में सत्रह सात सौ के आसपास ही अगर ओपन हो जाती है तो हम क्या करेंगे, पंद्रह वेट कर जाएंगे, पंद्रह से तीस मिनट का वेट करेंगे। अगर बुलिश कैंडल बनती है, दिन का हाई ब्रेक होता है, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालेंगे, वन टू आपका टारगेट होगा और ये लेवल के आपको सत्रह आठ सौ के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं इंट्राडे में। लेकिन अगर ज़्यादा हैवी गैप अप ओपन होती है और नेगेटिव कैंडल बनती है और दिन का लो ब्रेक करके प्राइस एक्शन बनता है तो बीस तीस पॉइंट का एसएल डाल के आप पुट साइड बैठ सकते हो। पहला टारगेट आपका ये रहने वाला है, जबरदस्त सपोर्ट है दोस्तों सत्रह पाँच सौ अस्सी वाला, ठीक है। अब मान लीजिए गैप डाउन ओपन होगी, इस किसी रेंज में गैप डाउन ओपन होकर अगर नेगेटिव कैंडल बनाती है, जब तक दोस्तों इस लेवल को ना तोड़ दे निफ़्टी, इस लेवल को ना तोड़ दे, यानी कि सत्रह चार सौ से नीचे जैसे ही निकले प्राइस एक्शन बनाए, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, वन आपका पुट साइड टारगेट हो जाएगा, सत्रह अस्सी पॉइंट का टारगेट हो जाएगा। और अगर दोस्तों गैप डाउन ओपन होके इस किसी सपोर्ट रेंज है दोस्तों, याद रखना ये सपोर्ट रेंज है, जोन है, फ्रेश सपोर्ट है, ये भी याद रखना। यहाँ पे अगर बुलिश कैंडल बनी, दिन का हाई क्रॉस किया, प्राइस एक्शन बनता है तो बीस तीस पॉइंट का एसएल डालो, अस्सी नब्बे पॉइंट का आपका कॉल साइड टारगेट हो जाएगा। लेकिन ये चीज़ें देखने से पहले दोस्तों आप पीसीआर डेटा जरूर देखना और बहुत सारी चीज़ें आपको मैं टेलीग्राम पे अपडेट, आप टेलीग्राम पे चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मैं डे टू डे आपको अपडेट करवाता रहता हूँ कि अब पीसीआर इतना चला हुआ है, मार्केट का अब माहौल क्या है, कौन सा सपोर्ट निकल के आ रहा है, क्या कुछ है। अब दोस्तों बहुत सारे लोगों का यहाँ पे स्टॉप लॉस रहने वाला, जितने भी कॉल राइटर है, अगर इससे ऊपर निकलती हो तो एक फास्ट मूव आपको सत्रह आठ सौ तक देखने को, एक सौ पॉइंट का मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। पुट साइड दोस्तों बहुत सारे लोगों के यहाँ पे स्टॉप लॉस लगे हो सकते हैं, तो अगर इसके नीचे निकलती है तो डाउन साइड आपको एक फास्ट मूव देखने को मिल सकता है। निफ़्टी में दोस्तों मेरे को ज़्यादा स्पेस दिख नहीं रहा है, बैंक निफ़्टी में आपको एक अच्छा स्पेस दिख रहा है। कल देखते हैं क्या होता है। मैंने तो आपको लेवल बता दिए, इनको चार्ट में मार्क कर लीजिए, लॉजिक मैंने आपको बता दिया है। अभी क्लोजिंग स्ट्रॉन्ग दी है निफ्टी बैंक निफ्टी में 15 डेज की मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दी है। अगर इसके नीचे निकलती है मार्केट, जब तक इसके नीचे 15 डेज की मूविंग एवरेज के नीचे नहीं निकले तब तक आपको पुट साइड नहीं जाना है, प्राइस एक्शन बनने देना है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। आपको कैसा लगा एक प्यारा सा कमेंट छोड़ के जरूर बताएं, वीडियो को लाइक करके मेरा हौसला जरूर बढ़ाएं दोस्तों, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए और नए हो इस चैनल पे तो सब्सक्राइब करके चैनल को वीडियो के नीचे जो लाल में लिखा है घंटी के निशान को जरूर दबाना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। मैं खाली बैंक निफ्टी के एनालिसिस नहीं करके दिखाता हूं आपको, मैं बहुत सारी स्ट्रेटजी भी शेयर करता हूं जो कि लोगों के पेड कोर्स का हिस्सा है, ठीक है। आप देख सकते हो बहुत सारी स्ट्रेटजी की वीडियो भी आपको इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।